नमस्कार विरिश्चिक राशी वालों, स्वागत याव शभी का हमारे यूट्यूब चैनल में विरिश्चिक राशी वालों, दोस्तों कैसे हैं आप शभी? उमीद करते हैं भगवान ब्रह्मदेव जी की आशिरबाद से आप शभी बहुत अच्छे होंगे, श्वस्त होंगे, मस्त होंगे और भगवान ब्रह्मदेव जी से प्रार्थना करते हैं कि आप अपने जीवन में दिन दोगनी, रात सोगनी तरक्की करें विरिष्चिक राशी बालों, दोस्तों आज साम पांच सत्ताइस बजे सी हड़कंप मचेगा, जीहा दोस्तों हम आप शभी को बता दें कि दोस्तों ब्रह्मदेव का लिखा कोई नहीं बदल सकता, आज पांच बड़े कारे होकर रहेंगे जीहा विरिष्चिक राशी बालों, ये पांच बड़े कारे आपकी जिन्दगी को पूरी तरह से बदल सकती हैं जीहा दोस्तों, क्योंकि दोस्तों ब्रह्माजी ने आदेश दे दिये हैं, और दोस्तों जब ब्रह्माजी का हुक्म शलता है, तो उनके आगे किशी की भी नहीं चलती है जी हाँ दोस्तों अब आपकी जीवन में वो होगा जो ब्रम्हा जी ने तैक किये हैं क्योंकि विरिष्चिक राशी बालों ब्रम्हा जी का कलम कभी रद नहीं होता है वशरतने दोस्तों आपको इस वीडियो में बताई गई शभी बातों को ध्यान चे सुने क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में बहुत सारी जानकारियां है आज साम 5.27 बजे सी किन बातों का आपको ध्यान में रखना है कौन सी सित्रों में आपको कारी करनी है ताकि आपको धनल आपकी प्राप्ति हो, क्रहों की इन बनलती चाल आपके घर के महल में, आपके परिवारिक जीवन में, आपके आर्थिक जीवन में, आपके नेजी जीवन में, वो आपके प्रतेक शेत्र में कौन-कौन से पांच बड़ी बदलाव होंगे, कौन-कौन से खुश खबरी आपको मिलने वाली है कौन-कौन से आपके जीवन में नए रास्ते खुलने वाले हैं दोस्तों शभी बाती बहुत ही ज्यान वर्धक है पूरी कुंडली विशलेशन करने के बाद आज की वीडियो हमारे जोतिस सास्त्र जी तैयार किये हैं दोस्तों अपना थोड़ा सा समय निकाल कर वीडियो को अंत तक देखियेगा परंतु उष्य पहले भगवान ब्रह्मदेव जी के जो भी सच्चे भक्त वीडियो को देख रहे हैं एक लाइक जरूर प्रदान करें और सच्चे मन्चे कमेंट बॉक्ष में जै ब्रह्मदेव जरूर लिखें आईए दोस्तों जानते है आज साम पांच सताइस बजे से किस तरह से आपके किश्मत के पन्ने पलटने वाले हैं और कौन-कौन से महकुण बलाओ आपके जिवन में लेकर आने वाले हैं दोस्तों आज का दिन समाजिक शित्रों में कार्यत लोगों के लिए शमय काफी उत्तम रहने वाला है आप अप जब किसी नए काम की शुर्बात करना आपके लिए काफी जो है लाबकारी रहेगा आपकी परिवारिक कोई सदसे आज आपको कोई सलह दिया है तो उसे जरूर मानें क्योंकि दोस्तों आपके लिए उत्तम रहेंगे और इससे परिवारिक शांती भी बनी रहेगी करियर को लेकर कुछ समस्या लंबे समय से चल रही थी तो वो समस्या भी अब काफी हद तक समाप्त होंगी और आज आपको रशनात्मक कारी से जुड़ने का मौका मिलेगा और आज आप किसी नए काम में निस संकोच होकर आगे बढ़ेंगे और आपके नाम वह प्रतिशत भी काफी ज ही उचित फल मिलता है जी हां दोस्तों शितारे कहती हैं कारिक शित्र में कारिक शित्र मी आज आपको प्रतिभा दिखाने का मौका मिलेगा और उन लोगों के लिए सबसे अच्छी खबर है जुन लोग ने शोने सांदी की खरिदारी विक्री का काम करती हैं उनके लिए काफी दिनों से अच्छा है पहले दिनों में से आज का दिन सबसे खाश होने वाला है आपके निरने लेने की शमता का आज आपको लाब मिलेगा शाथी साथ दोस्तों आज आप तयार रहें कोई बड़ी आफर आज आपको जो है हाथ लग शकता है एक प्रकार से यूं कहें त आज बड़ा हाथ मारने का मौका भी मिल सकता है उसके लिए आज आप थोड़ा सा ताथ पर रहें जारा सोच विसार करेंगे तो समस्याएं जो है समय आपकी हाथ से निकल सकती है उसलिए जारा सोच विसार करने शे बचियेगा मौका मिलते ही आपको सौका मारना होगा तभ दोस्तों आज के दिन जो अपने नए घर का निर्मान या शुरू करना साहती हैं वो लोग आज कर सकती हैं उसके लिए आज का दिन काफी ज्यादा उत्तम रहेगा आप अपने व्यापार रूटीन को भी बनाए रखें तभी आप शकारतमक लाब उठा पाएंगे आपकी अगर एक साथ मिलकर कोई काम कर रहे हैं तो उजमें आपको जो है काफी लाब देखने को मल सकता है आप शब को शाथ लेकर चलने के पूरी कोशिश करेंगे और वो कोशिश आपके काम्याब होंगे वही दोस्तों आपके लिए जो समय होंगे आपके दिनचर्या के लिए ज खड़ी कर सकती है इसलिए आज आपको लापरवाही नहीं करना है आपको अपनों के सयोग से किसी नए कारी को करने का मौका मिलेगा और अपनी वाणी का वेभार मधूर बनाए रखें नहीं तो यहाँ पर समस्या होशकती है जितनी होशके वाणी में थोड़ा सा मिठाश सेहेंगे आप कुछ मामलों में सहज गती से आगे बढ़ेंगे और तभी उश में लाव कमा पाएंगे विनमरताशे आज आपको कोई काम करना होगा तभी वह काम आपका पूरा होशकेगा आपको अपने किसी मित्र की बातों में आने से आज बसना होगा नहीं तो वाँ आपको तरह तरह की बाते कहेंगे तरह तरह के मार्ग रास्ते दिखाएंगे लेकिन दोस्तों कौन से रास्ते में आपको चलना है वो आपको ताई करना है नहीं तो आगे चलकर आप खाही में हुई गिर सकते हैं इस बात का ध्यान रखिएगा वही दोस्तों आपके लिए जो दोनों बढ़ेगा जी हाँ दोस्तों आप अपनी सुजबुश दिखाते हुए काम और अपने लक्ष को पूरा करें शमय पर काम करें और समय पर किया गया कारे हमेशा ही उचित परनाम मिलता है उचित फल मिलता है इसलिए शबी कारियों को समय पर करने की कोशिश करें तो ये आपके लिए बहतर होंगे दोस्तों आज आपको अपने जीवन शाथी की और से कोई सुब समाचार सुनने को मिल सकता है जो कि दोस्तों आपका मन गदगद हो जाएगा खुशी से उचल पड़ेंगे जी हाँ आप लंबी दूरी की यात्रा पर भी जा शकती ही जो कि आपके समस्या बन सकती है इसलिए दोस्तों खर्च आपको हमेशा ही अपने वज़ट की अनुशार ही करना है सोच समझकर ही खर्च करना है क्योंकि दोस्तों जो धन आप फिजूल खर्ची कर रहे हैं यह फिजूल खर्ची आने वाले समय में आपको दिकत परिशानी खड़ी कर सकत है और मालक्षमी भी उस घर में कभी भी वास नहीं करती है जो फिजूल खर्चे करती है इसलिए खर्ची हमेशा सोच समझकर ही करिएगा और कुछ धन भविश्य के लिए बचा कर रखना आपको आने वाले समय में काम आएगा दोस्तों अगर जानकारियां आपको अच्छी लगी हो जानकारियों से आप शेहमत हैं तो वीडियो को लाइक करिएगा और कमेंट बॉक्ष में जै मालक्षमी जरूर लिखिएगा मालक्षमी आपके शारे बिगडे काम बना देंगी इस बात की गैरंटी है तो प्रेम शे बोलिए जै